गुड मॉर्निंग फ्रेंड, मैं हूँ उषा धुर्वे और वेलकम है आपका अपने चैनल Gardening With Usha पे। तो कुछ दिनों आ, कुछ दिन से मुझे वक्त नहीं मिल रहा था गार्डनिंग के काम में और वीडियो बनाने में, क्योंकि दिवाली एक ऐसा त्यौहार होता है जो बड़े धूमधाम से मनाया जाता है और इसी कारण मैं बिज़ी थी। तो ये कुछ मेरे प्लांट है jerbera के। मेरे पास इसके दो प्लांट थे पिछले साल के, लेकिन जैसे कंस्ट्रक्शन के काम में मेरे प्लांट जो थे बाकी वो बच नहीं पाए, इसलिए मैंने ये सारे jerbera खरीद लिए हैं। और ये हमारे यहाँ पावड़े सर हैं, उनके यहाँ से मैं ये सारे प्लांट लाई हूँ और मुझे ये ईच प्लांट पड़ा है सेवेंटी रुपीज़ में। तो दिवाली के इसमें ये मुझे शॉपिंग बहुत ही रीज़नेबल लगी और हर एक प्लांट पे देखिए एक तो फ्लावर निकला ही हुआ है और इसके हर एक प्लांट में देखिए एक एक बर्ड्स आपको दिखाई देगी। तो इस तरह से ये हाइब्रिड jerbera नहीं है, जो हाइब्रिड jerbera रहता है वो ड्वार्फ क्वालिटी का होता है और ये इसकी जो स्टेम होती है तो आप देख सकते हैं ऊँची स्टेम है और उस पर फ्लावर आया हुआ है। तो ये प्लांट बहुत ही ईजीली सर्वाइव कर जाते हैं और बहुत हार्डी प्लांट होते हैं। और हाइब्रिड प्लांट जो होते हैं उन्हें अगर पानी वगैरह ज़्यादा हो गया तो उसमें पाउडरी मिल्ड्यू और बहुत सारी बीमारियाँ भी लग जाती हैं जो प्लांट हम नहीं बचा सकते। और ये बहुत हार्डी प्लांट है और इजीली आपके यहाँ ये ग्रो हो जाएँगे। इस वजह से मैंने इसके बहुत सारे कलर ले लिए हैं और अभी दिवाली में मैं घर जाऊँगी तो दो या चार प्लांट मुझे पिताजी को भी देने थे, तो इस वजह से मैं ये दस प्लांट लाई हूँ और ये मुझे पड़े हैं छः सौ रुपीज़ में और सेवेंटी रुपीज़ का ईच पड़ा है। तो अगर अमरावती में जो आप रहते हो तो इनके यहाँ से ये प्लांट ले सकते हैं। तो ये सारे जो प्लांट है वो घर ही पे उनके लगाए जाते हैं और उनके पास अडेनियम की बहुत सारा कलेक्शन है जो बहुत ही रिजनेबल रेट में भी आपको ये मिल जाएगा। तो इस तरह से बड़े पॉलीथीन में ये सारे फ्लावर्स लगे हुए हैं और इनके कलर आप देख सकते हैं, बहुत ही प्यारे प्यारे कलर है और बहुत हेल्दी प्लांट मुझे मिले हैं। तो इस तरह से ये सारी दिवाली की शॉपिंग भी कह सकती है। तो ये सारी शॉपिंग मैंने करी है और अगर कुछ और अलग कलर होंगे तो वो भी मैं ले आऊँगी। तो इस तरह से ये सारे प्लांट मेरे पास अभी jerbera के बहुत सारा कलेक्शन बन जाएगा। तो इसकी repoting कैसे करनी है ये भी मैं आपको बताऊँगी। और ये देखिए ये jerbera तो हमेशा आपको फ्लावरिंग के साथ ही का दिखाई देता है। ये मैं पिछले साल लाई थी कुछ डेढ़ सौ रुपीज़ में और बहुत ही हेल्दी प्लांट है। और इसके भी मैं बेबी प्लांट निकाल सकती हूँ, लेकिन अभी फ्लावरिंग का सीज़न शुरू है तो अभी मैं इसे डिवाइड नहीं करूँगी। अगर आपको डिवाइड ही करना है तो जब फ्लावरिंग का सीज़न नहीं होता है, यानी बारिश के सीज़न में आप इसे अलग कर सकते हैं और बहुत सारे प्लांट तैयार कर सकते हैं। तो एक एक ये बचा हुआ प्लांट है और इसका कलर शायद डार्क ऑरेंज या डार्क रेड होगा और ये पिछले साल का प्लांट है, तो ये दो ही प्लांट बना मेरे पास बचे हुए हैं। और एक ये प्लांट मैंने डिवाइड करके देखिए ये ऐसे दो प्लांट बनाए हैं। अभी इस पर कलियाँ आनी अभी बाकी है, इस वजह से मैंने इसे डिवाइड किया है। तो इस तरह से बहुत सारे प्लांट भी आप बना सकते हैं। तो इसके लिए जो मैं सॉइल मिक्स लेती हूँ तो ये देखिए सेवन पार्ट मिट्टी, वन पार्ट रेत। तो कोई भी कंस्ट्रक्शन साइड की जो सैंड होती है वो चल जाएगी। और उसके बाद देखिए यह है कंपोस्ट, इसमें गोबर खाद और वर्मी कंपोस्ट दोनों मिक्स है। तो इस तरह से एक पार्ट लिया मैंने ये कंपोस्ट और सारे प्लांट के लिए मैं यही सॉइल मिक्स तैयार करती हूँ जो मैं हर बार आपको बताती हूँ। और इसमें डालूँगी अब मैं कोकोपीट। तो एक पार्ट कोकोपीट तो इस तरह से ये सारे मेरी सॉइल मिक्स जो है वो तैयार हो चुकी है। अब इसमें और भी न्यूट्रिशन के लिए आपको डालने होंगे। तो अगर आपके पास बोन मिल मिलते हैं तो ये बोन मिल एक मुट्ठी। तो इससे क्या होता है, जो फ्लावर की जो ब्रांचेस होती है वो एकदम मजबूत होती है और आपका फ्लावर झुकता नहीं है और बिल्कुल अच्छे से ये। और ये है इप्सम सॉल्ट जिसे मैग्नीशियम सल्फेट कहते हैं। ये है नीम खली एक मुट्ठी। ये फोर्टी के जी से हमारे यहाँ मिल जाती है। और उसके बाद ये डीएपी आधी मुट्ठी कह सकते हैं, डीएपी लेंगे और उसके बाद फंजीसाइड। तो इस तरह से हमारा ये सॉइल मिक्स तैयार हो गया है। अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और ये मेरी सॉइल मिक्स है, मैं हमेशा ऐसे ही बना के रखती हूँ। तो अभी ये तैयार सॉइल मिक्स है, तो चलिए अभी जो भी मैं प्लांट लाई हूँ तो उनकी repoting कैसे करते हैं ये मैं आपको आज बताऊंगी। बिल्कुल सभी प्लांट का इजी तरीका है, बस इसी तरीके से मैं सारे प्लांट लगाती हूँ और कोई मुश्किल काम मुझे नहीं लगता है repoting का या प्लांट लगाने का। तो एक ही मेथड होती है मेरी जो मैं हमेशा आपको बताती हूँ कि लेकिन कुछ जो नए सब्सक्राइबर मुझसे जुड़ते हैं तो उनके लिए ये अलग होगा, तो इसलिए मैं ये सॉइल मिक्स का रेशो और ये जो कंटेंट है वो डालती हूँ। तो अच्छे से यहाँ से कट कर देंगे, जो भी हमारा ये जो नर्सरी पॉली बैग है उसे कट कर दूँगी यहाँ से देखिए। और ये काली मिट्टी में लगाया हुआ है क्योंकि ये घर की ही हमारे यहाँ की मिट्टी होती है जो हमारे काका ने बनाई है। और इस तरह से इन प्लांट को मैंने निकालने के बाद देखिए ये मिट्टी इस तरह से है जो मैं सभी प्लांट लगाती हूँ। और ऐसे देखेंगे ये थोड़ा ऊपर हो जाएगा क्योंकि थोड़ी सी जगह जब पानी डालते हैं तो एकदम से बाहर नहीं निकालना चाहिए, तो इतनी थोड़ी सी जगह हम अपने पॉट में बाकी रखेंगे और इस तरह से इस प्लांट को हम रिपोर्ट कर देंगे। तो ये हमारा एक प्लांट लगकर तैयार हो चुका है। तो अभी विंटर सीज़न आने वाला है और बहुत सारे काम बाकी है, पूरा गार्डन तैयार करना है। और अभी मेरे स्कूल का छुट्टी है तो मैं ऐसे सोच रही हूँ कि सारे के सारे काम मुझे निपटाना है, यानी पूरे स्टैंड को जो है वो कलर करना है और बहुत बहुत सारे काम करने हैं। तो सबसे पहले मैंने इन सारे प्लांट को, jerbera के प्लांट तो अभी मिट्टी के पार्ट पॉट मेरे पास अभी बाकी थे कुछ, तो वो मैंने सारे जितने भी मेरे jerbera के प्लांट हैं वो मैंने मिट्टी के इसमें लगाए हैं, क्योंकि ये जो परमानेंट प्लांट होते हैं वो मैं मिट्टी के प्लांट प्लांटर में ही लगाना पसंद करती हूँ, क्योंकि जब समर आता है तो मिट्टी के प्लांट का बहुत फ़ायदा होता है, इससे प्लांट की रूटें जो है वो जलती नहीं और हमारा प्लांट बच जाता है। तो इसी कारण से मेरे jerbera के दो चार प्लांट थे तो वो अभी तक बचे हुए हैं, तो यही वजह है। तो मैं परमानेंट प्लांट हमेशा मिट्टी के प्लांटर में ही लगाना पसंद करती हूँ। तो ये सारे jerbera के प्लांट अभी मेरे लगकर तैयार हो चुके हैं। इस तरह की देखिए मैंने अभी तो दो चार ये देखिए पाँच इसमें लगा दिया है और बाकी और भी मुझे लगाना है। तो ये हुए हमारे jerbera के प्लांट लगकर तैयार और इसमें डालेंगे हम पानी। तो हमारी सॉइल मिक्स जो बनी है वो बहुत ही वेल ड्रेन है, क्योंकि जैसे हम ऊपर से पानी डालते हैं तो देखिए नीचे से आपको ड्रेन होता हुआ दिखाई देगा। तो कोई भी प्ला, प्लांट हो तो उसकी सॉइल मिक्स बिल्कुल हमें ऐसे ही बनानी नहीं है। तो देखिए यहाँ से नीचे से पूरा पानी निकल रहा है। तो इस तरह की अगर मिट्टी हो तो आपके प्लांट को कोई भी बीमारी नहीं लगती और अच्छे से प्लांट सर्वाइव कर जाता है। तो इसी तरह से मैं अभी सारे jerbera के जो प्लांट है वो भी लगा लूँगी। तो फ्रेंड्स आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट्स कीजिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, happy gardening, stay safe.